ग्यारस पूर के काला पाठा से पोधारो पड़कर शेत्री विधायक लीना संजे जेन ने अपने दोरे की शुरुआत की जिसमें हिम्मत पूर के आदिवासियों के बीच पहुच कर प्रधान मंतरी आवाज दिलाने का आश्वासन दिया इसके बाद हैदरगर वेल्ट के ग्रामों में पहुच कर किसानों के बीच उनकी फसल जो नश्ट हो गई है उन फसलों का जायजा लिया और किसानों को आश्वासन दिया कि जितना भी किसानों की फसलों का नुकसान हुआ है उन्हें सो प्रतीशत मुआवजा हमारी सरकार और प्रदेश के मुख्यमंतरी शिवरा सिंग जोहान के द्वारा दिलवाया जाएगा मैंने आज जो ये कारिकरम बनाया ये मेरे किसान भाईयों अकेले के लिए नहीं है मैं सभी कारिकरता भाई गाउं गाउं जाके मिल रही हूँ क्योंकि हमारी सरकार में हमारे अधरने मुख्यमंतरी जी की सिवरा सिंग जी जोहान जी की इच्छा है कि हम लोग छेतर में जाएं और लोगों से मिलें रहसावाल जो आप के रहे हैं कि फसलों में नुकसान हुआ तो मैं पहले भी के चुकी थी और आज आप लोग के जानकारी के लिए बता दू जब मैं पहले आई थी उस टाइम ही मैंने पटवारी तहसिलदर सबसे बोल दिया और हमारे आदरनी भाई सबके निर्देश अनुसार सिवराज सिंगी चोहान जी जो हमारे मुख्यमंत्री जी उन्होंने कहा है कि जो भी फसल का नुकसान हुआ होगा वो पूरा मुआपजा किसान भाईयों को मिलेगा और आपकी जानकारी के लिए बता दू हंड्रेट पर कुछवा की रिपोर्ट